नमस्कार स्पोर्ट्स एक्स्प्रेस में आपका स्वागत है मैं हूँ आपकी साथ अंक्यात और आई अब खबर दिक्तिम स्थार से इंग्लेंड के साथ जारी पहले टेस्ट मैच के दूसरे दिन शुकरवार का खेल खत्म होने तक मेजबान न्यूजिलेंड मुश्किल में दिखाई पड़ रहा है इंग्लेंड ने अपनी पहली पारी में 353 रन बनाए हैं इसके जवाव में मेजबान टीम ने इस टरम्स तक अपनी पहली पारी में 144 रन पर चार विकेट गवा दिये हैं भारती कप्ताम विराज कॉहली ने बांगलादेश के खिलाब दूसरे टेस्ट के पहले दिन 99 रन की नाबाद पारी खेली उन्होंने इस पारी के दोरान कई रिकॉर्ड अपने नाम किये इन में सबसे तेजी से 5000 रन बनाने वाले कप्तान का रिकॉर्ड शामिल है मुंबई पुलिस द्वारा 6 दिसंबर को बस्टीनीज के खिलाफ पहले इंटरनेशनल टीटीटी मैच के लिए सुरक्षय ववस्ता मुहिया करा पाने में असमर्थिता जताने के बाद भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने इस टीटीटी सीरीज के कारिक्रम में बतलाव क करेगी जब की मुंबई में तीसरा टीटीटी मैच होगा भारती टैनिस स्टार सानिया मिर्जा शुकरवार को भारत और भांगलादेश के बीच इडन गार्डन्स में शुरू हुए एथियासिक डेनाइट टेस्ट मैच के पहले दिन का खेल देखने पहुची सानिया ने का